नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, सुबह सुबह तुरंत पेट साफ करने के लिए खाएँ, यह चीज़ अपनाएँ और ज़रूर दोस्तों के साथ भी शेयर करें क्योंकि ये बेहद ही असरकारक नुस्खा है। आज कई लोग पेट की समस्याओं से जूझ रहे हैं। कई लोगों को पेट से जुड़ी कोई ना कोई बीमारियों ने पकड़ के रखा हुआ है। आजकल के गलत खान पान, रहन सहन और लाइफ स्टाइल के कारण ही पेट से जुड़ी कई बीमारियों ने जन्म लिया है, जिसमें से एक मुख्य है सुबह पेट का अच्छे से साफ न होना, जिसके कारण वो दिन भर कोई काम ठीक से नहीं कर पाते हैं। पेट साफ न होने के कई कारण हैं, जैसे एक मुख्य है गैस की समस्या, जिसके कारण पेट अच्छे से साफ नहीं हो पाता है। आज हम आपको कुछ घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं जिससे आपका पेट तुरंत साफ हो जाएगा। पाचन तंत्र का हिस्सा बृहदांत्र शरीर से अपचनीय खाद्य पदार्थों को निकालने का कार्य करता है। हालांकि जब यह ठीक से काम नहीं करता है तो यह उन्हें नष्ट करने के बजाय विषाक्त पदार्थों को अवशोषित करता है, जिससे सिरदर्द, कब्ज, गैस, वजन कम, ऊर्जा थकान और पुरानी बीमारियों जैसी समस्याएं पैदा होती हैं। हालांकि बृहदांत्र की सफाई करके हानिकारक विषाक्त पदार्थों से छुटकारा पाया जा सकता है। लोगों के लिए सबसे अच्छा विकल्प प्राकृतिक घरेलू उपचार है इसके लिए। तो आइए जानते हैं कि घरेलू उपचारों के द्वारा पेट की सफाई कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले तो गर्म पानी। बृहदांत्र की सफाई के लिए एक दिन में कम से कम 10 से 12 गिलास पानी जरूर पीना चाहिए। पानी की नियमित खपत आपके शरीर को तरलता प्रदान करेगी, जिससे प्राकृतिक रूप से हानिकारक विषाक्त पदार्थ आपके शरीर से बाहर निकल जाएंगे। पानी पीने से प्राकृतिक इमलिस्टिक क्रियाओं को प्रोत्साहित किया जा सकता है। शरीर को अच्छी तरह से हाइड्रेटेड रखने के लिए पानी आवश्यक है। पानी के साथ आप ताज़े फल और सब्जी के रस भी पी सकते हैं। आप शौच जाने से पाँच से दस मिनट पहले एक गिलास हल्का गुनगुना पानी पीने की आदत डाल लें। इससे मल आसानी से आंतों से बाहर निकल जाएगा, छूट जाएगा। इसके अलावा नींबू का रस, नींबू में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं और इसमें मौजूद उच्च विटामिन सी सामग्री आपके पाचन तंत्र के लिए बहुत अच्छा होता है। इसीलिए पेट की सफाई के लिए नींबू का रस इस्तेमाल किया जा सकता है। एक गिलास पानी में शहद, नींबू का रस और समुद्री नमक को अच्छी तरह से मिलाएं और इसका सेवन करें, आपके लिए लाभदायक होगा। इसके अलावा शहद, हल्के गर्म पानी में एक चम्मच शहद मिला करके रात को सोने से पहले पिया करें। अगले दिन सुबह आपको पेट तुरंत साफ होता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा अरंडी का तेल, रात को सोने से पहले एक गिलास गर्म दूध में थोड़ा अरंडी का तेल मिलाकर पीने से सुबह पेट जल्दी साफ हो जाता है। आपको पानी हर दिन खूब पीना होगा, बस ये ध्यान रखें। पानी की कमी से मल सूख जाता है, जिसके कारण भी पेट साफ नहीं हो पाता है और कब्ज जैसी समस्याएं सामने आ जाती हैं।
खाने वाला सोडा, जी हाँ, आधा ग्लास गर्म पानी में आधा चम्मच खाने वाला सोडा मिलाकर पीने से भी पेट साफ हो जाता है। इसके अलावा दही भी एक अच्छा विकल्प है। आप रोज़ाना दही खाया करें, इससे आपका खाना जल्दी पचता है और पेट साफ रहता है। इसके अलावा नींबू का रस, काला नमक और शहद, थोड़ा नींबू का रस, काला नमक और एक चम्मच शहद को एक गिलास गर्म पानी में मिलाकर पीने से भी पेट जल्दी ही साफ हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इन बातों का ख्याल रखते हैं तो आपका पेट आसानी से और जल्दी साफ हो जाता है। ये बहुत ही कारगर जानकारी है आप सभी के लिए, बस इसका ध्यान रखना होता है आपको। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।